Hello friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Moto Edge 40 Neo Android mobile phone में अगर आप कभी भी कॉल करते हैं तो call karne पे आपके फ़ोन की जो डिस्प्ले है ये ऑफ हो जाती है। तो इस problem को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम कभी भी कॉल करते हैं ना तो हमारे फ़ोन की जो डिस्प्ले होती है बार बार ऑफ हो जाती है। तो इस problem को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले तो आपको करना क्या है, अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा इस तरीके का छोटा सा, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा ना कि आपका फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई problem आ जाती है तो वो problem सॉल्व हो जाती है। problem क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन हैंग करता है, मोबाइल फोन में call karne पर display off ho jaati है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की problem सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको अगला प्रोसेस करना ये है कि आपके मोबाइल फोन का ये जो कॉलिंग का ऐप है ना, इस कॉलिंग के ऐप को रीसेट करना है, यानी कि इस कॉलिंग के ऐप का डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए अगर आप इस कॉलिंग के ऐप को है ना उंगली से अगर आप दबा के रखेंगे तो आपकी स्क्रीन के सामने एक छोटा सा पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का, ठीक है। इसमें आपको ये जो कोने में सर्कल के अंदर जो आई बटन दिखाई दे रहा है, सर्कल के अंदर का आई बटन टैप करना है, आपका ये वाला पेज ओपन होगा, ठीक है, ऐप इन्फो का। इसमें आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले इसे ना क्लियर कैच पे आपको टैप करना है, इसके बाद आपको इसे क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। तो आपका एक पेज आएगा डिलीट ऐप डेटा का, इसमें आपको ओके का बटन टैप करना है। आपका नीचे की साइड यूजर डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन का ये कॉलिंग का ऐप रीसेट कर देना है, जिससे आपकी call karne पर display off ho jaati है, problem आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको अगला प्रोसेस करना ये है कि आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स आने लग जाती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना इंटरनेट आपको पहले तो चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा, सबसे नीचे सिस्टम का, सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ऑप्शन मिलता है सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज में कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है, उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपकी जो problem है call karne पर display off हो जाने की, ये problem आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको है ना सबसे नीचे की साइड ये सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी जो call karne पर display off ho jaati है, problem आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस बताए सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की जो call karne पर display off ho jaati hai ये problem आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये problem सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये problem आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं ना वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये problem आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी problem सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।